नमस्कार आप देख रहे हैं वीके नियूज और मैं दिश्टुर पाध्या है पियम मोदी शुकरबार को राश्ट्य गंगा परिशद यानिकी नमामी गंगे प्रोजेक्ट की पहली बैठक में शामिल होने उत्तरप्रदेश के कानपूर पहुँचे थे इस दोरान उन्होंने गंगा से जुड़ी तमाम परियुजनाओं का निर्चन किया इसके बाद जब ये मोदी मोटर वोट से गंगा का जयाजा लेकर अटल घाट की सीडियों पर चड़ रहे थे तो तब ही अचानक से एक उची सीडियों पर पाउँ टकराने से उनका संतुलन बिगड गया जिसके बाद मोदी लड़ खड़ा गए ये देखकर मोदी के साथ चल रहे सुरक्षा कर्मियों और अधिकारियों के हाथ पैर फूल गए सुरक्षा कर्मियों ने आनन फानन में उन्हें पकड़ कर उठाना चाया लेकिन प्रधान मंतरी निरिंद मोदी खुद में ही बता दिया था कि अटल घाट पर एक सीड़ी जादा उची है यहां तक के स्पी जी ने भी पीयम मोदी को भी इस बारे में बता दिया था लेकिन दरुभाग्य पूर्ण ये घटना घट गई अलागे पीयम मोदी को किसी भी तरह की चोट नहीं आई इस घटना के भी इस मानभी अभूल की घटना पर राजनीत शुरू कर दी है समाधी पार्टी के नेता आई पी सिंग ने इस घटना पर तंज कसा तो बीजे पी नेता तजिंदर पाल सिंग बगा ने सपानेता को जोड़दार सबक सिखाया दरसा सपा के राश्टी पबकता आई पी करते हुए लिखा कि ना मैं गिरा हूँ ना मुझे किसी ने गिराया है बीटियों पर रत्याचार से विथित मा गंगा ने मुझे डोवया है सपानेता के इस ट्वीट के बाद दिल्ली बीजेपी के नेता तजिंदर पाल सिंग बगा ने आई पी सिंग को करार जवाब दिय और ने सपानेता के ट्वीट को रिट्वीट करते हुए लिखा कि कर ले साजिशन जितनी सपलना हो पाएंगे जो गिरेव हैं नजरों से वो हमें बताएंगे खेर कुछ भी हो बगर इस तरह की मानविय भूल पर विबक्ष को राजनेती करनी ठीक नहीं है क्योंकि अनहोनी घटना किसी के भी साथ घट सकती है और मारबता हर किसी के अंदर जरूर होनी चाहिए क्योंकि ये एक अच्छे व्यक्ति की पैचान भी है जिस तरह से पियम म